Hello everyone, my name is Trivesh and you are watching my YouTube channel. इस वीडियो में जो सबटाइटल्स हैं मैंने सच में बहुत चुन चुन के रखे हैं ताकि आपको हर चीज़ में कुछ ना कुछ ऐसा हो जो मैं अच्छे से समझा सकूं और कुछ नया आपको सीखने को मिले। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप आ, कोई नोटपैड नोटबुक आप लेकर बैठिए और उन चीज़ों को जो आपको लगे कि हाँ ये चीज़ मेरे लिए यूज़फुल है आप उसको लिख लीजिए, क्योंकि ऐसी चीज़ों से ही जो आपकी ओवरऑल कम्युनिकेशन है वो बहुत इंप्रूव होने वाली है अगर आप उन चीज़ों को अपनी कन्वर्सेशन में ऐड करते हुए चलेंगे। तो पहले सबटाइटल से वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए पहला यहाँ पर सेंटेंस है, मेरे पास एक गेम आइडिया है और आपको इसके लिए हाँ कहना होगा। ठीक है, दो सेंटेंसेस है इसके अंदर। जो पहला सेंटेंस है, मेरे पास एक गेम आइडिया है, मतलब मेरे पास कुछ है। अब मैंने चीज़ बताई हुई है, मेरे पास कुछ है, मेरे पास कुछ था, या मेरे पास कुछ होगा, या फिर मेरा कुछ था, मेरा कुछ है, मेरा कुछ होगा। इन सेंटेंस में जो एक्शन होता है ना वो हम हैव लेकर चलते हैं। ठीक है, have action होता है हमारा। और ये सेंटेंस जो बनेंगे ना आप मोस्टली देखेंगे कि ये इंडेफिनिट के फॉर्म में ही बनते हैं। अगर मेरा कुछ है तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में जाएगा, मेरा कुछ था तो पास्ट इंडेफिनिट में, मेरा कुछ होगा तो वो फ्यूचर इंडेफिनिट में। ठीक है, मतलब मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि did, do, does और विल ये इन फॉर्म्स के अंदर आते हैं। ठीक है, तो जो पहला हुआ मेरे पास एक गेम आइडिया है, अब ये है कि बात चलिए तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर आएगा। ठीक, सो मेरा मेरे पास एक गेम आइडिया है। डूअर मेन वर्ड एक्शन की ही फॉर्मेशन होती है जहाँ पे सेंटेंस सिंपल होता है। डूअर कौन है? मेरा, मतलब मेरे पास है, सो आई। मेन वर्ड क्या लगेगा? डू. ठीक है, एक्शन क्या लगेगा? Have. Do छुपा हैव में कोई चेंज नहीं आएगा। I have, मेरे पास है, क्या है? अ गेम आइडिया, एक खेल का आइडिया। ठीक है, एक गेम आइडिया है मेरे पास। अगर यहाँ पे मेरे की जगह कोई सिंगुलर टर्म होती कि उसके पास, या फिर कोई नाम होता राम के पास, तो क्या बनता कि राम डज हैव, ये बनता, और जो डज है वो छुप जाता हैव के अंदर, और जब डज छुपता हैव के अंदर तो क्या बन जाता, वो हैज बन जाता। ठीक है, और अगर नेगेटिव होता तो डज not have आ जाता। ये चीज़ बहुत ज़रूरी है समझनी। So I have a game idea, मेरे पास एक गेम आइडिया है और कोई इसके लिए और आपको और आपको इसके लिए हाँ कहना होगा। देखिए और के लिए एंड लगाया, साइड में रख दिया, सेंटेंस बचा आपको इसके लिए हाँ कहना होगा, ये सेंटेंस बचा मेरे पास। अब ये सेंटेंस कौन सा है, कायदे में देखा देखना जाए देखा जाए तो ये सेंटेंस हमारा फ्यूचर सेंटेंस है, फ्यूचर इंडेफिनिट, कि आपको ये करना होगा, राइट। अब जैसे हम हिंदी में बोल देते हैं, जैसे मैंने हिंदी में बोली, दो दो सेंटेंसेस बोले कि आपको इसके लिए हाँ कहना होगा, एक सेंटेंस ये है। सेकंड है कि भाई आपको इसके लिए हाँ कहना है, मेरे पास एक गेम आइडिया और आपको इसके लिए हाँ कहना है, एक ये है। तो जो दूसरा सेंटेंस मैंने बोला कि आपको इसके लिए हाँ कहना है, ये कैसे बनेगा, ठीक है। अब ये सेंटेंस मैंने बताया कोई चीज़ करनी है, ठीक है, कि मुझे जाना है, मुझे खाना है, मुझे सोना है, इन चीज़ों में मैंने बताया हुआ है तीन चीज़ें हम यूज़ करते हैं, ठीक है। एक तो होता है नीड टू, वांट टू और हैव टू। एक is am to, M to, are to, ये भी होता है, ठीक है। ये हो गया बिल्कुल टिपिकली, लेकिन मोस्टली हम यूज़ करते हैं या तो नीड टू, वांट टू या हैव टू, हैज़ टू। ये अलग-अलग कैसे होते हैं, कहीं पर कोई चीज़ मुझे करने की ज़रूरत है वहाँ मैं लगाऊंगा नीड टू, ठीक है। जैसे कि मैं अगर दोस्तों के साथ पार्टी में बैठा हुआ हूँ, घर से फ़ोन आ गया कि भाई कुछ इमरजेंसी है, तो वहाँ पर ना तो मैं मन मार के जाऊँगा और ना ही मैं वहाँ पर चाहता हूँ जाना, तो वहाँ पर मेरी ज़रूरत आ गई, आई नीड टू गो, ठीक। मैं कहीं बैठा हुआ बोर हो रहा हूँ और मुझे फ़ोन आया घर पे कि मेरे कोई रिलेटिव आए हैं या फिर मेरा कोई फ्रेंड आया है बहुत पुराना। अब क्या है, आई वॉन्ट टू गो, ठीक है। एक है कि मैं बहुत एंजॉय कर रहा हूँ पार्टी में और मेरा फ़ोन आ गया घर से कि भाई बहुत देर होगी घर आ जाओ वरना गुस्सा करेंगे पापा, तो वहाँ पर आई हैव टू गो, ठीक। अब यहाँ पर जो सेंटेंस है आपको इसके लिए हाँ कहना होगा, मतलब आपको इसके लिए हाँ कहना है। सो ये हैव टू वाली चीज़ आ गई कि एक अगर चाहो या ना चाहो आपको इसके लिए हाँ कहना है। तो यहाँ पर मैंने यूज़ करा हैव टू का, ठीक है। तो ये से-, ये वाला सेंटेंस भी इंडेफिनिट फॉर्म में ही होता है, अगर नेगेटिव बनाओगे you do not have to आ जाएगा, ठीक है। तो ये सेंटेंस बेसिकली डू वाला ही होगा, मतलब एक प्रेजेंट इंडेफिनिट के फॉर्म में ही जाएगा, लेकिन यहाँ पर जो एक्शन है ये करना पड़ेगा या फिर करना पड़ना वो वाला एक्शन है कि आपको इसके लिए हाँ कहना है। सो हैव टू यहाँ पर एक एक्शन के तौर पे आएगा, ठीक है। So doer main word action, doer कौन है, you, main word do, action आया हैव टू कि आपको करना है, क्या करना है, हाँ कहना है। You have to say yes for it, कि आपको इसके लिए हाँ कहना है, आपको इसके लिए हाँ कहना होगा। इस तरीके से सेंटेंस बनेगा। सो पूरा सेंटेंस मेरा क्या बना, मेरे पास एक गेम आइडिया है और आपको इसके लिए हाँ कहना होगा। I have a game idea and you have to say yes for it. अगर आपको ये कंफ्यूज करे सो you will आप लगा सकते हो या वुड लगा सकते हो कि you would have to say yes for it, कि आपको इसके लिए हाँ कहना होगा, इस तरह से। क्योंकि मुझे आपकी आवाज़ पसंद है, ठीक है, क्योंकि के लिए बिकॉज लगाया, और अगर हम बिकॉज नहीं चाहते तो हम एक चीज़ और लगा सकते हैं एज, ए एस, ये भी हम लगा सकते थे कि as I love your voice, ठीक है। अब जो सेंटेंस है मुझे आपकी आवाज़ पसंद है, ठीक है, तो ये सेंटेंस कौन सा है, ये भी आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट ही है। इसको एज इट इज़ बनाने के लिए मत पीछे पीछे भागने लगना, ये हल्का सा चेंज होता है कि मैं आपकी आवाज़ को बहुत पसंद करता हूँ, इस तरीके से बनेगा ये प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर। So doer main word action की ही फॉर्मेशन लगेगी। डूअर कौन है, मैं, आई, मेन वर्ड लगेगा डू, एक्शन क्या है यहाँ पे, पसंद करना, तो यहाँ पर मैंने लव का यूज़ कर दिया, आप लाइक का भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो डू छुपा लव में और कोई चेंज नहीं आया। आई लव योर वॉइस, कि मुझे आपकी आवाज़ बहुत पसंद है, ठीक है। लेकिन अगर ये ज़्यादा हो तो मुझे और ज़्यादा पसंद आएगी। अब एक चीज़ यहाँ पर समझने की कोशिश करो, अगर ऐसा हो तो ऐसा होगा, ठीक है, तो इन चीज़ों में वुड का यूज़ होता है, ठीक है। अगर ऐसा हो इफ़ ही कम्स then मैं उसको भगा दूंगा, सो I will नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर स्टार्टिंग में ही कंडीशन है कि अगर ऐसा होगा। विल हम बेसिकली लगाते हैं किसी चीज़ पर जब मैं श्योर हूँ, स्पेसिफिक हूँ कि ये होगा, तो विल का यूज़ लगेगा, ठीक है। लेकिन ऐसी जगह में हम वुड का यूज़ कर देते हैं, ठीक है। मोस्टली आप यही देखोगे कि वुड, ठीक। सो, अ, लेकिन अगर ये ज़्यादा हो, ठीक है, अगर ये ज़्यादा हो, बट लेकिन के लिए बट लगाया, अगर ये ज़्यादा हो, अगर के लिए इफ लगाया, अब सेंटेंस बचा ये ज़्यादा हो, ठीक है। तो ये सेंटेंस कौन सा है, ये है आपका सिंपल प्रेजेंट का। तो इसका फॉर्मूला क्या बनता है, किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड और वो क्या है, ठीक है। सो ये ज़्यादा है, ठीक है, अगर तो मैंने इफ लगा दिया, अगर ये ज़्यादा है, अगर के लिए इफ लगाया, अब सेंटेंस बचा ये ज़्यादा है। सो किसकी बात कर रहे हैं, ये इट, मेन वर्ड इज। अब ज़्यादा मतलब हायर, मतलब आपकी अगर आवाज़ की जो टोन है वो ज़्यादा है, इफ इट इज़ हायर मुझे और ज़्यादा पसंद आएगी, मतलब मैं और ज़्यादा पसंद करूंगा अगर ऐसा है तो। तो यहाँ पर डूअर मेन वर्ड एक्शन की फॉर्मेशन लगेगी। डूअर कौन है, मुझे पसंद आएगी, so I, main word would, action पसंद करना कि मैं इसको और ज़्यादा पसंद करूंगा, आई वुड लव मोर, ठीक है। सो और ज़्यादा के लिए यहाँ पे टर्म बनी मोर। सेंटेंस क्या बना, क्योंकि मुझे आपकी आवाज़ पसंद है, लेकिन अगर ये ज़्यादा हो तो मुझे और ज़्यादा पसंद आएगी, because I love your voice but if it is higher I would love more. ये सेंटेंस बना इस तरह से। अब ये कह रही है तुमने कहा था कि तुम्हें मेरी आवाज़ पसंद है। दो सेंटेंसेस है इसके अंदर। पहला है तुमने कहा था, ये सेंटेंस है आपका पास्ट इंडेफिनिट। सिंपल है ना, सिंपल है पास्ट इंडेफिनिट का, ना ही नेगेटिव है और ना ही सवाल पूछा जा रहा है। So doer main word action की ही फॉर्मेशन रहेगी। तुमने कहा था, सो यहाँ पे डूअर कौन है, तुम, यू। मेन वर्ड क्या लगेगा, डिड। एक्शन क्या है, कहना, से, ठीक है, you did say. Simple sentence होता है, चाहे वो प्रेजेंट इंडेफिनिट का हो चाहे पास्ट इंडेफिनिट का हो, सिंपल होता है तो मेन वर्ड छुप जाता है एक्शन में। So you did say, main word छुपेगा एक्शन के अंदर, और जब भी डिड छुपेगा एक्शन में तो उसकी सेकंड फॉर्म बन जाएगी। सो you said कि तुमने कहा था, you said. अब जो की है इसके लिए आप दैट लगाना चाहो लगाओ, नहीं लगाना चाहो मत लगाओ, मैंने नहीं लगाया। You said तुम्हें मेरी आवाज़ पसंद है, ठीक है। अब यहां पर जो सेंटेंस बोला गया था, बेसिकली जो ये लड़की ने सेंटेंस यहाँ बोला था वो ये बोला था you have been loving my voice, कि you said you have been loving my voice. कि अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि तुम्हें मेरी आवाज़ पसंद है, यू लव माई वॉइस बनना चाहिए था प्रेजेंट इंडेफिनिट में, लेकिन जब यहाँ पर बोला you have been loving my voice, अब यहाँ पर ये हैव बीन एक सेंस लेकर आया है कि तुम्हें मेरी आवाज़ शुरू से काफ़ी टाइम से पसंद है, ठीक है। तो ये सेंटेंस अगर आप चाहो तो यू लव माई वॉइस ये भी बना सकते हो, ठीक, प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर। लेकिन अगर इस तरीके की चीज़ सुनो कि यार you said you have been loving my voice, तो इसका मतलब है कि आपको मेरी आवाज़ पसंद है, लेकिन अब यहाँ पर सेंस जुड़ गया कि काफ़ी टाइम से पसंद है, ठीक है। अगर मैं बोलूँ कि यार I have been making, I have been uploading videos on YouTube, तो इसका मतलब है कि मैं यूट्यूब पे वीडियोस अपलोड करता हूँ। अगर मुझे किसी इस सेंस में बोलना हो कि यार yes I have been uploading videos on YouTube, कि मान लो कहीं पे किसी को पता नहीं है, ठीक है, चाहे मेरा ऑफिस है, मेरी फैमिली है, किसी को पता नहीं है कि मैं यूट्यूब पे वीडियोस बनाता हूँ, ठीक है, और उन्होंने मुझसे सवाल पूछा do you make videos on YouTube, क्या तुम यूट्यूब पे वीडियोस बनाते हो, ठीक है, और मैं वहाँ पर दो चीज़ें बोल सकता हूँ, एक तो yes I make some videos for YouTube, या फिर अगर मैंने वहाँ पर बोला yes I have been, I have been making some videos for YouTube. अगर मैंने यहाँ पर पहला जो बोला कि मैं बनाता हूँ, ठीक है, ये भी सही है, और जब मैंने बोला कि yes I have been making some videos, अब इसका मतलब मैं बनाता भी हूँ और काफ़ी टाइम से बनाता हुआ आ रहा हूँ। सो ये एक सेंस लेकर चलता है, ठीक है। तो ये have been जो है ये रहा है रही है वाले सेंस में भी काम करेगा और ता है ती है वाले सेंस में भी काम करेगा। ता है ती है वाले सेंस में जब हमें ये देना हो कि मैं काफ़ी टाइम से कोई चीज़ करता हूँ, जैसे अगर आप चाहो कमेंट बॉक्स में कोई लिखेगा कि sir I have been watching your videos, इसका दोनों मतलब निकलेंगे कि सर मैं आपकी वीडियोस काफ़ी लंबे टाइम से देख रहा हूँ या फिर मैं आपकी वीडियोस काफ़ी टाइम से देखता हूँ, बिल्कुल सही बनेगा ये, ठीक है। सो ये छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं, आपको सेंस पकड़ना होता है, और ऐसी ही चीज़ें मुझे इस वीडियो के अंदर बहुत पसंद आई थी, ऐसे स्ट्रक्चर्स मुझे बहुत पसंद आए थे। सो सेंटेंस क्या बना यहाँ पे, तुमने कहा था कि तुम्हें मेरी आवाज़ पसंद है, you said you have been loving my voice, या फिर you said you love my voice since a long time, ठीक है। अलग अलग तरीके से आप बना सकते हो। पर आज मेरी आवाज़ पर तुम हंसोगे, ठीक है, पर आज मेरी आवाज़ पर तुम हंसोगे, पर के लिए लगाया मैंने बट, मतलब लेकिन, ठीक है, आज मेरी आवाज़ पर तुम हंसोगे। अब ऐसे हम हिंदी में बोल देते हैं ना, कायदे में हिंदी में मुझे ये बोलना चाहिए कि तुम आज मेरी आवाज़ पर हंसोगे, इस तरीके से, ठीक है। तो ऐसी चीज़ों पर ना आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। सो यहाँ पर जैसे तुम आज, ऐसे ही मैंने बट टुडे स्टार्टिंग में ही लगा दिया, ठीक है। मेरी आवाज़ पर तुम हंसोगे, तुम मेरी आवाज़ पर हंसोगे, ठीक है, इस तरीके से बनेगा। सेंटेंस कौन सा है, ये है आपका future indefinite sentence. So doer main word action की ही फॉर्मेशन रहेगी। डूअर कौन है, तुम, you. Main word लगाया मैंने will, action क्या है, हंसोगे, हंसना। सो you will laugh, तुम हंसोगे, ऑन my voice, मेरी आवाज़ पर, ठीक है। पूरा सेंटेंस क्या बना, पर आज मेरी आवाज़ पर तुम हंसोगे, but today you will laugh on my voice. अब जो टुडे टर्म है ये अगर आप चाहो तो आप बाद में भी लगा सकते थे कि you will laugh on my voice today, ऐसे भी हम ये सेंटेंस बना सकते थे, ठीक है। और अगर बीच में चाहो तो ये हम एक्शन से पहले भी लगा सकते थे कि you will today laugh on my voice, इस तरीके से। तो ये टुडे जो टर्म है ये आप तीनों जगह आप लगा सकते हो, जहां पर आपको ठीक लगे, जहां पर आपको मजा आए। तो पूरा सेंटेंस क्या बना, पर आज मेरी आवाज़ पर तुम हंसोगे, but today you will laugh on my voice.
अब ये कह रही है तो अब मुझे इससे क्या करना है, ठीक है। अब मैंने वही चीज़ बताई, कौन सा सेंटेंस आ गया कि क्या करना है, मुझे जाना है, मुझे सोना है, खाना है, क-, करना है, वो वाला सेंटेंस आ गया। कौन सा, need to, have to, want to वाला, ठीक है जी। तो के लिए मैंने सो लगाया और साइड में रख दिया। सेंटेंस पकड़ो, मुझे इससे क्या करना है। अब के लिए भी नाउ लगा देंगे, चाहे बीच में लगा दो या एंड में लगा दो या शुरू में लगा दो। मैंने यहाँ पे एंड में लगा दिया, तो नाउ को भी इग्नोर करो। मुझे इससे क्या करना है, ये सेंटेंस इस तरीके से। अब ये मान लो कि जैसे मैं बोलूँ कि तुम्हें, अ, तुम्हें इसको फेंकना है, so you, you need to throw this. Sentence simple है, सिंपल है ना। इसमें क्या है, डू छुपा हुआ है, मैंने बताया हुआ ये इंडेफिनिट का ही सेंटेंस है। अगर नेगेटिव बनाओगे so you do not need to throw this, इस तरीके से बनेगा। यहां पर जो एक्शन है, ठीक है, जो एक्शन है वो है यहां पर need to, have to, want to, ये एक्शन है। अब ये जो सेंटेंस है, ये सेंटेंस में एक सवाल पूछा जा रहा है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में नहीं दे सकता। फॉर्मूला मेरा क्या होता है, question word, main word, doer और एक्शन, यही होता है। क्वेश्चन वर्ड क्या है, मुझे इससे क्या करना है, क्वेश्चन वर्ड है क्या, सो what आया। अब मैंने बताया कि इंडेफिनिट का सेंटेंस है, सो क्वेश्चन वर्ड के बाद मेन वर्ड आएगा। मेन वर्ड आया do, what do, फिर आया डूअर आए, अब आया action need to. So what do I need to, ठीक है, कि मुझे, अ, मुझे क्या अब जो करना है, जो टर्म है ये आई एंड में, what do I need to do with this, ठीक है, what do I need to do with this, कि मुझे इससे करना क्या है, ठीक है। अगर मैंने बोला कि you need to throw this, कि तुम्हें इसको फेंकना है, और मुझे सवाल पूछना पड़ा कि मैं इसको क्यों फेंकूं, मुझे इसको क्यों फेंकना है, so why do I need to throw this, समझ रहे हो। तो यहां पर उसी सेंस में आया कि what do I need to do with this, कि मुझे इसका करना क्या है, मुझे इससे क्या करना है, ठीक है। सो अगर आप पूछो सर वाई, अ, अगर कि सर हमें इस चीज़ में क्या समझना है, ठीक है, so what do we need to understand in this, इस तरीके से सेंटेंस बनेगा। सो यहाँ क्या बना, तो अब मुझे इससे क्या करना है, so what do I need to do with this now, अब मुझे इससे क्या करना है। अब ये कह रहा है ठीक है मैं इसे हटा देता हूँ। अब यहाँ पर जो बलून है उस पर धागा बंधा हुआ था, तो ये उसको बोल रहा है कि ठीक है मैं इसे हटा देता हूँ। ठीक है के लिए मैंने ओके लगाया, सेंटेंस बचा मैं इसे हटा देता हूँ, ठीक है। ये सेंटेंस कंफ्यूज करेगा कि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का है, लेकिन जो, जो भी लोग मेरी वीडियोस को रेगुलर देख रहे होंगे उनको पता है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट तो नहीं है। ये सेंटेंस आएगा आपका फ्यूचर इंडेफिनिट में, ठीक है। कि जैसे अगर मैं मान लीजिए मैं बैठा हुआ हूँ, मेरे पास चेयर्स रखी हुई हैं या फिर मेरे पास कुछ सम बुक्स रखी हुई हैं, सामने से कोई बंदा आ रहा है उन बुक्स को उठाने के लिए, मैंने बोला कि रुक जाओ मैं दे देता हूँ, तो ये मेरा जर्नल काम नहीं है, बुक्स देना ये, ये मेरा जनरल काम नहीं है, मैं बस बैठा हूँ, चलो ठीक है मैं दे देता हूँ, चाहे मैं अगले सेकंड दूँ चाहे मैं अगले मिनट दूँ, वो होगा फ्यूचर के अंदर ही। So I will okay, you, you stay there, I will give this to you, कि मैं ये तुम्हें दे देता हूँ। तो ताहे तीहे का स-, स-, र-, रटना नहीं है, ये फ्यूचर इंडेफिनिट का ही सेंटेंस बना।
सेम अब यहाँ पर जब भी ये तो होगी थोड़ी फॉर्मल, ये हो गया थोड़ा formal, okay I will help you, कि मैं तुम्हारी मदद कर देता हूँ। लेकिन जब हम इस चीज़ को थोड़ा कैजुअल में जाएंगे ना, कैजुअल में, सो आप लेट का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। कि जैसे मान लीजिए आपका कोई दोस्त है, उससे तो हम फॉर्मल होते ही नहीं है, कैजुअल होते हैं, ठीक है। अब हम दोस्त बैठे हुए हैं, कोल्ड ड्रिंक की बोतल रखी हुई है, अब मैं बोला मैं खोल देता हूँ, रुक जा, so let me open it, तो वहाँ लेट आ गया कि अब मैं वहाँ पर उसको बोलूँगा तू रहने दे, मैं कर देता हूँ, ठीक है। ये हो गया थोड़ा कैजुअल अप्रोच। फॉर्मल अगर मैं बोल वहीं वहीं पे बोलूँ यार you don't you don't need to do this, I will open it for you. तो जब मुझे थोड़ा तमीज़ से बोलना है तो मैंने विल का यूज़ करा कि I will open this for you, कि मैं तेरे लिए खोल देता हूँ। और जब मैं कैजुअल आया, okay you don't do this, I will open, या फिर let me open it for you. तो जब मैंने लेट का यूज़ करा ना, तो मतलब वो थोड़ा अपनापन ज़्यादा लेकर चलेगा, ठीक है, वो थोड़ी कैजुअल अप्रोच होती है। सेम यहाँ पर मैं इसे हटा देता हूँ। एक तो तरीका ये, अगर तमीज मतलब एक फॉर्मल रखो, सो फॉर्मल में I will take this off, ठीक है, I will take this off, मैं इसे हटा देता हूँ। कैजुअल में let me take this off. अब टेक ऑफ का मतलब क्या है, कोई चीज़ उतारना, ठीक है, कोई चीज़, अब जिसने धागा बंधा हुआ है इसको खोलना, उतारना, इस तरीके से, ठीक है। सो मैं इसे हटा देता हूँ। सो हटाने वाला सेंस जो आया कि let me take this off, इस तरीके से सेंटेंस बना। और चाहो तो I will take this off, इस तरीके से बन सकता था। सो यहाँ पर कैजुअल और फॉर्मल का ही एक बेसिक फर्क है। अब ये कह रहा है ये हीलियम है, आप बस इसे अंदर लो, ठीक है। पहला जो है ये हीलियम है, ये सेंटेंस कौन सा है, ये है आपका सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस। इसके अंदर कोई एक्शन नहीं है, सिर्फ बताई जा रही है कि क्या है। इसका फॉर्मूला क्या होगा, किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड और वो क्या है। सो ये की बात कर रहे हैं इट, मेन वर्ड आया इज, अब ये क्या है helium, so it is helium, ये हीलियम है, ठीक है। दूसरा सेंटेंस है आप बस इसे अंदर लो। फिलहाल आप बस को भूल जाओ, सेंटेंस पकड़ो, आप इसे अंदर लो। अब सांस खींच के अंदर कोई चीज़ लेना, उसको बोलते हैं इनहेल, और सांस के साथ कोई चीज़ बाहर छोड़ना उसको बोलते हैं एक्सहेल। जैसे सांस खींचना इनहेल, सांस छोड़ना एक्सहेल, इस तरीके से होता है। सो इसने बोला आप इसे अंदर लो। सो ये सेंटेंस कौन सा है पहले ये समझो। ये सेंटेंस है जहां पे मैं किसी को कुछ करने के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है। सो जिससे बोल रहे हैं वो आ जाएगा, फिर वो काम आ जाएगा कि यू इनहेल इट, कि आप इसे अंदर लो। जैसे आपको किसी को बुलाना हो कि भाई तुम इधर आओ, so you come here, simple है ना। सो यू इनहेल इट, आप इसे अंदर लो। अब जो टर्म बचा बस वाला, कि आप बस इसे अंदर लो, सो उस बस के लिए मैं क्या यूज करूंगा, जस्ट। और वो जस्ट कहाँ आएगा, एक्शन से पहले। एक्शन क्या है यहाँ पे, इनहेल। जो चीज़ मैं करने के लिए बोल रहा हूँ वो मेरा एक्शन हुआ, और उससे पहले जस्ट लग जाएगा कि यू जस्ट इनहेल इट, आप बस इसे अंदर लो, आप बस इसे सांस के साथ खींचो, इस तरह से। तो इसने बोला ये हीलियम है, आप बस इसे अंदर लो, it is helium, you just inhale it.
और फिर बस इस कैमरे को देखो यहाँ पर। अब यहाँ पर जो मैंने टर्म ली है ना यहाँ पर, इसको सिखाने के लिए ही ये सेंटेंस मैंने लिया है। और के लिए एंड लगाया, साइड में रख दिया, फिर के लिए then लगाया, साइड में रख दिया। सेंटेंस बचा आ, इस कैमरे को देखो। अब बस के लिए जस्ट भी मैंने पहले ही लगा दिया, ठीक है। और फिर बस एंड then just ये साइड में रख दिया, इस कैमरे को देखो। अब ये सेंटेंस है जहां पे मैं किसी को कुछ करने के लिए बोल रहा हूं, ठीक है। सो ये सेंटेंस कैसे होगा, पहला वो काम आ जाएगा जो मैंने करने के लिए बोला है। So look into this camera. अगर यहाँ पे मैं ये बोलता कि आप देखो, सो you भी लग जाता कि यू पहले आ जाता, you look into this camera, लेकिन यहाँ पर सिर्फ इतना है, इस कैमरे को देखो। So look into this camera. अब कैमरे में देखना मतलब लुक इनटू, ठीक है। और फिर बस एंड then just इस कैमरे को देखो, लुक इनटू this camera. यहाँ पर ये जो टर्म होती है ना, यहाँ पर ओवर हेयर, अगर कोई चीज़ मेरे पास में है, अगर मुझे बोलना हो वहां पर, सो वहां पर के लिए होगा ओवर there, समझ रहे हो। अब जैसे मान लो मैं किसी को बोलूं यार मेरे ना पेट में दर्द हो रहा है, और मैंने उसको बताया कि टच करके यार यहाँ पर, सो ओवर हेयर, ठीक है। सेम अगर मैं बैठा हुआ हूँ बेड पे और मुझे बोलना है कि यार किचन में ना एक वहां पर देखो एक सामान रखा होगा, सो ओवर there, इस तरह से। अगर अगर उसको नहीं मिल रहा, फिर मैं उठ के गया और मैंने वहाँ पे जो शेल्फ है वो खोली और वो चीज़ रखी हुई, मैंने कहा यार ये ये यहीं पर है ना, so over here, it is over here कि ये यहाँ पर है। इस तरह से ये इसका यूज़ हम करते हैं, ओवर हेयर ओवर there, यहाँ पर वहाँ पर। सेंटेंस क्या बना पूरा, और फिर बस इस कैमरे को देखो यहाँ पर, and then just look into this camera over here, और आपको बस अपना नाम बताना है, ठीक है। अब सेंटेंस देखो फिर वही आ गया कि आपको कुछ करना है, ना है नहीं है कि मुझे जाना है खाना है, फिर वही सेंटेंस आ गया। अब यहाँ पर मजबूरी नहीं है, चाहत नहीं है, तो नीड टू का ही यूज़ होगा कि आपको अपना नाम बताना है। और के लिए एंड लगाए, साइड में रख दिया। फिलहाल बस को इग्नोर करो, बस को इग्नोर कर दो। सेंटेंस बचा आपको अपना नाम बताना है, ठीक है। तो ये सेंटेंस कौन सा है कि डूअर मेन वर्ड एक्शन की ही फॉर्मेशन रहेगी। डूअर कौन है आपको, you. Main word लगेगा क्या, डू लगेगा, क्योंकि इंडेफिनिट सेंटेंस के फॉर्म में जाएगा। एक्शन है मेरा यहाँ पर need to, you need to, you do need to, do छुपा नीड के अंदर कोई चेंज नहीं आया। You need to, आपको करना है, क्या करना है, you need to say your name, आपको आपका अपना नाम बताना है, समझ रहे हो, simple. So you need to just listen to me, कि तुम्हें बस मुझे सुनना है। अब जो टर्म बची जस्ट वाली, ये कहाँ लगेगी, एक्शन से पहले। यहाँ पर एक्शन क्या है, नीड टू। सो इससे पहले लग गया जस्ट, कि you just need to say your name, आपको बस अपना नाम बताना है। जैसे कि अगर मैं आपको बोलूँ कि you just need to listen to me very carefully, कि तुम्हें बस मुझे बहुत ध्यान से सुनना है, समझ रहे हो। सो आपको बस अपना नाम बताना है, you just need to say your name.
अब ये कह रही है क्या इस चीज़ को सांस में लेना सच में कानूनी है? ठीक है, अब ये सेंटेंस कौन सा है? ये सेंटेंस है सिंपल प्रेजेंट। अगर मैं किसी को बोलूं कि ये कानूनी है, सो इट इज़ लीगल, ठीक है। अब मुझे पूछना है क्या ये कानूनी है। सो जब मैंने सवाल पूछा जिसका जवाब मैं हाँ या ना में दे सकता हूँ या फिर क्या शुरू में आ गया, उस कंडीशन में क्या होगा, जो मेरा मेन वर्ड है वो सबसे पहले आ जाएगा। सो जब मैंने बोला इट इज़ लीगल, ये कानूनी है, लीगल मतलब कानूनी, और मैंने पूछा क्या ये कानूनी है, सो इज जो है वो सबसे पहले आ जाएगा, इज इट लीगल, क्या ये कानूनी है, इस तरह से। तो सच में जो टर्म है इसको इग्नोर करो, क्या इस चीज़ को सांस में लेना कानूनी है, सो इज इट लीगल, क्या यह कानूनी है, टू इनहेल दिस थिंग, इस चीज़ को सांस में लेना। अगर आप टू ना लगाओ सो इनहेल में आईएनजी लग जाएगा कि is it legal inhaling this thing, इस तरह से सेंटेंस बन जाएगा, वो भी बिल्कुल सही है। अब जो मेरे पास टर्म बची सच में, इसके लिए मैं क्या लगाऊंगा, रियली, ठीक है, या फिर फॉर रियल। ये कहाँ लगेगा, एक्शन से पहले, ठीक है। अब इसमें एक्शन तो होगा नहीं, तो एक्शन जिनमें ना हो, जो सिंपल प्रेजेंट या सिंपल पास्ट या सिंपल फ्यूचर के सेंटेंस हो, इसमें मैंने तीन टर्म बताई है, किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड और वो क्या है। तो जो लास्ट टर्म है कि वो क्या है उससे पहले लग जाएगा। तो इज इट, अब लीगल की बात करें क्या ये कानूनी है, तो इससे पहले लग जाएगा मेरा really. Is it really legal, क्या ये सच में कानूनी है, और मुझे बोलना कि हाँ ये सच में कानूनी है, so it is really legal, ऐसे बन जाएगा। पूछ रहा हूँ क्या है, so is it, so is it really legal, क्या ये सच में कानूनी है, टू इनहेल दिस थिंग, इस चीज़ को सांस में लेना, इस चीज़ को सांस में खींचना, इस तरह से। ये कह रहा है हाँ बेशक आप इसकी चिंता मत करो। ये सेंटेंस मैंने क्यों लिया है मैं बताता हूँ। पहला है हाँ बेशक, मतलब यस ऑफ कोर्स। अगला सेंटेंस है आप इसकी चिंता मत करो। मैंने आ, काफ़ी दिन हो गए होंगे एक वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने पूछा था कि you don't worry don't you worry, इन दोनों सेंटेंसेस में फ़र्क क्या है, ठीक है। और मैं आज उस फ़र्क को आपको बताना चाहता हूँ और कौन सा सही है, कैसे होता है। जो सही है ना वो बेसिकली सही है डोंट यू वरी. अब वो क्यों सही है, ठीक है। मैंने बताया हुआ है कि जब मैं किसी को कुछ ना करने के लिए बोलूँ या फिर कुछ करने के लिए बोलूँ तो डू वाले सेंटेंसेस होते हैं। अब मैंने बोला कि कम हेयर, इधर आओ, मुझे बोलना है इधर मत आओ, so do not come here. So यहाँ पर मैं किसी को कुछ करने के लिए बोल रहा हूँ। अगर मैं उसको ये बोल दूँ ना कि यू डू नॉट कम, मतलब you do not come here, तो ये सेंस लेकर चलेगा तुम यहाँ नहीं आते हो। अगर मैं यहाँ पर ये बोलूँ कि एक तो हो गया डोंट वरी, ठीक है, जैसे डोंट यू वरी कि आप चिंता मत करो, मैंने बताया यू डू नॉट वरी, तो इसमें फ़र्क क्या हुआ, ठीक है, come here, do not come here, इस तरह से इसमें फ़र्क क्या हुआ। अब जब मैंने बोला ना इस तरीके से कि You do not worry, इसका मतलब यह है कि तुम चिंता नहीं करते हो। समझो इस चीज़ को। मैंने बोला you do not care या फिर you do not worry, इसका मतलब है कि तुम चिंता नहीं करते हो। जब मैंने बोला डोंट you worry, इसका मतलब चिंता मत करो। अब मैं तुम्हें कुछ ना करने के लिए बोल रहा हूँ कि डोंट you worry, ठीक है, इस तरह से कि चिंता मत करो। अब अगर मैंने बोला you do not worry मतलब तुम चिंता नहीं करते हो, तो ये छोटा सा फर्क है लेकिन बहुत ज़रूरी है। अब जैसे यहाँ पे कि आप इसकी चिंता मत करो, सो डोंट you worry, तो मैंने बताया हुआ जब मैं किसी को कुछ ना करने के लिए बोलूँगा तो सेंटेंस do not से स्टार्ट होगा कि उसको मत पीटो, do not beat him. अगर मैंने बोला, एक तो बोला कि do not beat him, उसको मत पीटो, ठीक। अगर मैंने बोला you do not beat him, तो इसका मतलब तुम उसको नहीं पीटते हो, ठीक। तो ऐसे ये छोटा सा फर्क है। So don't you, you do not, ठीक है, don't you beat him, don't you come here, यहां मत आना, यहां मत आओ। You do not come here, तुम यहां नहीं आते हो। Don't you come here, यहां आना मत। ये छोटा सा फर्क है लेकिन बहुत ज़रूरी है। सो, आप इसकी चिंता मत करो। सो do not से स्टार्ट होते हैं ये sentence. Don't you worry about that. अगर मैं बोलूँ you do not worry about that, इसका मतलब है आप इसकी चिंता कर नहीं करते हो, ठीक है। So don't you worry about that, आप इसकी चिंता मत करो। मुझे इस पर विश्वास नहीं हो रहा है, ये बहुत मज़ेदार है। अब जो पहला सेंटेंस है, मुझे इस पर विश्वास नहीं हो रहा है, हर कोई यही सोचेगा कि ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस सेंटेंस है, ठीक है। I am not finding myself capable enough to believe on this. घुमा फिरा के बनाना चाहो तो बना सकते हो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस के फॉर्म में, लेकिन आप समझो, मैंने बोला कि मैं नहीं खेल पा रहा हूँ, मैं नहीं बोल पा रहा हूँ, सिंपल मैं अपनी एक कैपेसिटी की बात कर रहा हूँ, एक स्ट्रेंथ की बात कर रहा हूँ, और ये कैन वाला सेंटेंस होगा, यार I can not play today, मैं आज खेल ही नहीं पा रहा, ठीक है। सो मुझे इस पर विश्वास नहीं हो रहा है, so I can not believe this, मैं इस पर विश्वास नहीं कर सकती, इस तरीके से बनेगा। So doer main word not और action, I can not believe this, मुझे इस पर विश्वास नहीं हो रहा है, ठीक है। ये बहुत मज़ेदार है, ठीक, सिंपल है। ये हो गया आपका सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस। किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड और वो क्या है, ठीक है। सो ये बहुत मज़ेदार है, ये की बात कर रहे हैं, दिस मेन वर्ड इज, अब क्या है ये बहुत मज़ेदार, so funny, this is so funny, ये बहुत मज़ेदार है। पूरा सेंटेंस बना, मुझे इस पर विश्वास नहीं हो रहा है, ये बहुत मज़ेदार है, I can believe this, this is so funny. अब ये कह रही है तुम्हें मुझे इसके लिए पैसे देने होंगे, ठीक है, मतलब तुम्हें मुझे इसके लिए पैसे देने पड़ेंगे, इस तरीके से बना। यहां पर जो एक्शन है, सब ध्यान से समझना, ठीक है, यहां पर जो एक्शन है, ये एक्शन है यहां पर कोई चीज करना पड़ना, मतलब हैव टू, हैव टू मेरा एक्शन है। एक चीज समझ में आई। दूसरी चीज यहां पर समझने वाली है कि ये फ्यूचर का सेंटेंस है कि तुम्हें करना पड़ेगा। So you will have to, समझ रहे हो? एक तो तरीका ये बन गया doer main word action. Doer कौन है? तुम्हें, you, main word will, action है करना पड़ेगा। So you will have to, क्या करना पड़ेगा? You will have to pay me for this, कि तुम्हें मुझे इसके लिए पे करने पड़ेंगे, तुम्हें मुझे इसके लिए पैसे देने पड़ेंगे। पे करने का मतलब पैसे देना ही होता है, ठीक है। दूसरा तरीका है मैंने बताया हुआ है, अगर आप विल की जगह चाहो थोड़ा कैजुअल फॉर्म में is going to, am going to, are going to, are going to का भी यूज कर सकते हो, ठीक है। तो सेंटेंस बन जाएगा कि you are, ठीक है, doer main word action, doer कौन है? You, main word लगेगा are going to, you are going to, फिर एक्शन आया have to, so you are going to have to pay me for this, ठीक है। एक तरीका बना, गोइंग टू को मर्ज करके गोना लिख सकता हूं, ठीक है, you are gonna have to pay me for this. अब यहां पर जो है ये आर यहां पर मिसिंग है, ये एक बहुत ही ज्यादा कैजुअल अप्रोच है कि you gonna have to pay me for this, ठीक है। कायदे में आर लगना चाहिए था, लेकिन बहुत ज्यादा कैजुअल अप्रोच है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप आर लगा देना, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा कैजुअल में आ जाएगा क्योंकि इन्होंने बिल्कुल ही ग्रामर की ऐसी मार दिया है यहाँ पे। और लेकिन आपको इस तरह के सेंटेंस मिल सकते हैं कि you gonna have to do this, ठीक है, तुम्हें ये करना होगा, तुम्हें करना पड़ेगा, लेकिन आर आप लगा देना कि you are going to have to pay me for this, और गोइंग टू को मर्ज करके गोना कि you gonna have to pay me for this, कि तुम्हें मुझे इसके लिए पैसे देने होंगे, पैसे देने पड़ेंगे, ठीक है। अब ये कह रहा है क्या आप स्पेनिश में कुछ कहना चाहेंगी। अब ऐसी जगह पे वुड का यूज़ होता है क्योंकि बहुत तमीज़ में आ जाता है कि what would you like to have. जब भी मैं किसी को ऑप्शन देता हूँ तो विल नहीं लगाएंगे हम, वहाँ वुड लगाएंगे, ठीक है। मैं उसको एक चॉइस दे रहा हूँ, एक ऑप्शन दे रहा हूँ। जैसे करोड़ कौन बनेगा करोड़पति हम देखते हैं, ठीक है। तो वहां पर जब अमिताभ बच्चन पूछता है कि आप किस ऑप्शन को चुनना चाहेंगे, so what option would you like to choose, would का यूज करता है, विल का नहीं, वुड का। तो हम वहां पर एक आपको चॉइस देते हैं। सेम यहां पर इसने बोला क्या आप स्पेनिश में कुछ कहना चाहेंगी, ठीक। सवाल पूछा जा रहा है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में दे सकता हूँ, राइट। सो फॉर्मूला क्या लगेगा, सबसे पहले आएगा मेन वर्ड, फिर डूअर, फिर एक्शन। सो मेन वर्ड क्या है, वुड। डूअर कौन है, आप, you. Action क्या है, लाइक, करना चाहेंगी। So would you like to, आप करना चाहेंगे क्या, से something in Spanish, Spanish में कुछ कहना। So would you like to say something in Spanish, आप कुछ स्पेनिश में कहना चाहेंगी। अब इसने बोला तुमसे किसने कहा कि मैं स्पेनिश जानती हूँ। पहला जो सेंटेंस है तुमसे किसने कहा, ये सेंटेंस कौन सा है, पास्ट इंडेफिनिट का। पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। सवाल पूछा जा रहा है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में नहीं दे सकता, ठीक। ऐसे सवाल का फॉर्मूला क्या होता है, question word, main word, doer और एक्शन। ध्यान से सुनो, question word, main word, doer और एक्शन, ठीक। सो यहां पर जब हम बात करें किसने की, तो डूअर तो यहां पे है ही नहीं, डूअर तो भूल जाओ क्योंकि हम पूछ रहे हैं कौन, कौन बोला, किसने कहा। सो यहां पर डूअर तो है ही नहीं। सो क्वेश्चन वर्ड क्या है, हु, ठीक है, कौन, किसने। मेन वर्ड आएगा डिड, ठीक है। एक्शन क्या है? बताना, tell. Who did tell you, तुमसे किसने कहा। अब यहाँ पर जो क्या बोलते हैं, जो यहाँ पर डिड है वो छुप गया आपका टेल में और वो टोल्ड बन गया। सो हु टोल्ड यू। मैंने एक सवाल और पूछा था कि हु किल्ड जेसिका या फिर हु डिड किल जेसिका, कौन सा सही है और कौन सा गलत है वो आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में, आप मुझे बताते चलिए। ये छोटी छोटी सी चीज़ें इनके ऊपर मैं शॉर्ट वीडियो के अंदर ही बताऊंगा कि इनका लॉजिक क्या होता है। सो हु टोल्ड यू, तुमसे किसने कहा कि मैं स्पेनिश जानती हूँ। की के लिए दैट लगाया, साइड में रख दिया, मैं स्पेनिश जानती हूँ। प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है, doer main word action. Doer कौन है? मैं, I. Main word do, action क्या है यहाँ पे? जानना, जानती हूँ। सो नो, ठीक है, डू छुपा, नो में कोई चेंज नहीं आया। I know Spanish, मैं स्पेनिश जानती हूँ। पूरा सेंटेंस बना, तुमसे किसने कहा कि मैं स्पेनिश जानती हूँ, who told you that I know Spanish, ठीक है। अब ये कह रहे ये सुनने में बहुत अजीब लग रहा है, बड़ा अजीब लग रहा है, ठीक। यहां पर ध्यान से समझने की कोशिश करो, ध्यान से समझने की। लगना, मैंने बताया हुआ है, कोई चीज़ टच करके लग रही है, कोई चीज़ स्मेल करके लग रही है, कोई चीज़ सुन के लग रही है, ठीक है। तो अलग अलग चीज़ों में अलग अलग वर्ड्स लगेंगे, ठीक है। इट टेस्ट लाइक, कि ये टेस्ट देता है, इसका टेस्ट है ऐसा, ठीक है। तो वहाँ पर टेस्ट लगा। अगर कोई चीज़ मुझे सुन के लग रही है तो इट साउंड्स लाइक। अब ये क्या है, यहाँ पर जो डूअर है ना वो है ये, मेन वर्ड लगेगा डज क्योंकि सिंगुलर है। एक्शन है यहाँ पे लगना, अब वो लग कैसे रहा है वो एक्शन है। टेस्ट करके लग रहा है तो टेस्ट एक्शन है, आवाज़ से लग रहा है तो साउंड एक्शन है, दिख के लग रहा है तो लुक एक्शन है, फील करके लग रहा है तो फील एक्शन, मतलब महसूस करके लग रहा है तो फील एक्शन है। तो ये वहां पर एक्शन है। So doer main word action, doer कौन है? ये दिस। मेन वर्ड लगेगा डज, कि ये सुनने में लगता है इस तरीके से, रहा है कि पीछे मत जाना, ठीक है। ताहे वाला सेंटेंस बनेगा ये कि सुनने में बड़ा अजीब लगता है इस तरीके से। सो डज मेन वर्ड लगा सुनने में, सो साउंड, डज छुपेगा साउंड में, वो साउंड्स बन गया। दिस साउंड्स रियली फनी, ये तो बहुत अच्छी अजीब लगता है सुनने में, या फिर बहुत हाँ, हाँ मज़ेदार लगता है सुनने में, तो रहा है वाला सेंस अपने आप आ जाएगा। अब ये कह रहे लेकिन मैं अभी भी इसे जारी रखना चाहती हूँ, जारी रखना चाहती हूँ, लेकिन के लिए बट लगाया, साइड में रख दिया। मैं अभी भी इसे जारी रखना चाहती हूँ, फिलहाल, फिलहाल अभी भी जो टर्म है उसको भी साइड में रख दो। मैं इसे जारी रखना चाहती हूँ, सेंटेंस है ये। एक्शन क्या है यहाँ पे? चाहना, जारी रखना नहीं है, चाहना कि मैं चाहती हूँ, ये एक्शन है। So doer main word action की फॉर्मेशन रहेगी, सेंटेंस है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट का। सो डूअर कौन है? मैं, आई। मेन वर्ड लगेगा डू, एक्शन क्या है? वांट टू, कि मैं चाहती हूँ। डू छुपा, वांट में कोई चेंज नहीं आया। सो आई वांट टू, मैं चाहती हूँ, क्या चाहती हूँ? जारी रखना। So I want to continue this, ठीक है, सो मैं इसको जारी रखना चाहती हूँ। अब जो टर्म बची अभी भी, इसके लिए मैं लगाऊंगा स्टिल। स्टिल कहाँ लगेगा? एक्शन से पहले। एक्शन क्या है यहाँ पे? वांट टू, इससे पहले स्टिल लग जाएगा। I still want to continue this, मैं अभी भी इसको जारी रखना चाहती हूँ। सो पूरा सेंटेंस क्या बना? लेकिन मैं अभी भी इसे जारी रखना चाहती हूँ, but I still want to continue this. ठीक है, ये थी आज की वीडियो। I hope आपके लिए वीडियो यूजफुल रही होगी। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ मुझसे पूछिए। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.